स्वागत है आप सभी का हमारी इस नई वीडियो में। और आज इस वीडियो में हम देखने वाले हैं जामिया मिलिया इस्लामिया का M A media governance की list of selected candidates can called for interview, यानी कि ये उन सिलेक्टेड कैंडिडेट्स की लिस्ट है जिनको इंटरव्यू के लिए बुलाया जाना है। कोर्स का कोड एम एटीन है। अगर आपने इसका फॉर्म भरा था या अगर आप अगले साल के लिए तैयारी कर रहे हैं तो ये वीडियो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। आपको अंदाज़ा लग जाएगा भाई कितने स्टूडेंट सेलेक्ट होते हैं, क्या क्राइटेरिया वगैरह रहता है, ये सब चीज़ें आपको पता चल जाएंगी। ठीक है, अब यहाँ अच्छा एक चीज़ और लिखी है ये, ओके, आना कहाँ पर है आपको इंटरव्यू के लिए, डायरेक्टर ऑफिस में, centre for culture media and governance. ठीक है, यहाँ पर जो डेट्स हैं इंटरव्यू की वो S R S R L number के हिसाब से है, सीरियल नंबर के हिसाब से यहाँ पर डेट गिवन है। टाइमिंग सबके लिए साढ़े नौ बजे है। तो पहले लिस्ट देख लेते हैं, ये सब चीज़ें हम बाद में बात करेंगे। तो ये हैं वो सिलेक्टेड कैंडिडेट्स जिनका नाम इस लिस्ट में है। अपनी एप्लीकेशन आईडी और रोल नंबर दोनों को ही अच्छे से मैच कर लेना। आप लोगों को कोई कंफ्यूजन है अगर तो आप मुझसे पूछ सकते हैं, आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, पॉज करके मैच कर सकते हैं या फिर मुझे मैसेज कर सकते हैं टेलीग्राम पर। वैसे Telegram Group पे तो मैं इसे डाल ही दूंगी, तो आप क्या कर सकते हैं कि Telegram Group को फॉलो कर सकते हैं जिसकी लिंक डिस्क्रिप्शन में डली हुई है। ये देखिए यहाँ पर कितने कैंडिडेट्स हैं टोटल, अब तक पचास हो चुके हैं। नीचे चलते हैं और देखते हैं टोटल कैंडिडेट्स कितने हैं। शायद ज़्यादा नहीं है क्योंकि चार पेज का ही ये पीडीएफ है। अगर आपका नाम इस लिस्ट में है तो कमेंट सेक्शन में हमें ज़रूर बताएं। और अगर आपने अभी तक भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि ऐसे ही जामिया से रिलेटेड अपडेट आपको इस चैनल पर मिलते रहेंगे। आ, ये पीडीएफ हमारा ख़त्म हो गया। बात कर लेते हैं कि कैसे इंटरव्यू देना आना है। तो ग्यारह तारीख को आना है एक से अट्ठाईस वाले सीरियल नंबर को, बारह को आना है उनतीस से साठ और तेरह को आना है इकसठ से चौरासी वाले रोल नंबर को। एक और इम्पॉर्टेंट चीज़, अगर आप मतलब बाहर हैं कहीं दिल्ली से और दिल्ली नहीं आ सकते at the time of interview, तो आपको एक ऑप्शन मिल रहा है कि आप अपना इंटरव्यू ऑनलाइन देना चाहते हैं या ऑफलाइन। तो छः अक्टूबर से पहले पहले ये यहाँ पर आपको एक मेल आईडी नज़र आ रही होगी, एस एस सईद, ठीक है, क्या लिखा हुआ है, S S Saeed one at Gmail dot at J M I dot A C dot in. तो आपको उस पर मेल करके बता देना है कि आप जो है वो इंटरव्यू ऑनलाइन देना चाहते हैं या ऑफलाइन, लेकिन छः अक्टूबर से पहले पहले इस चीज़ का ख्याल रखें। अब बात कर लेते हैं कंडीशंस की, क्या क्या कंडीशंस रहने वाली है at the time of interview. तो देखिए, सबसे पहले तो ये कि आपको अपना एडमिट कार्ड, रजिस्ट्रेशन फॉर्म लेकर आना है, ठीक। दूसरी, अगर आप मुस्लिम, ओबीसी, एसटी या फिर पीडब्ल्यूडी कैटेगरी या फिर कश्मीरी माइग्रेंट या इसके अलावा आप जम्मू कश्मीर से हैं, तो अगर ऐसे किसी भी रिजर्वेशन से आप हैं तो आपको एक सर्टिफिकेट लेकर आना है जिसमें ये चीज़ स्टेट हो, तो एफिडेविट लेकर आना है आपको। दूसरा, आपको एज प्रूफ के लिए क्या लेकर आना है, हाई स्कूल या सेकेंडरी स्कूल की मार्कशीट्स, ये चीज़ भी आपको ख्याल रखनी है। इसके बाद आपको जो है जो लास्ट आपने कोर्स क्वालिफाई करा है, तो अब लास्ट क्वालिफाइंग कोर्स क्या हो गया आपका, ग्रेजुएशन, उसकी फाइनल ईयर की मार्कशीट लेकर आनी है और एड्रेस प्रूफ के लिए voter ID card, passport, Aadhaar card और ड्राइविंग लाइसेंस, इन चारों में से कोई भी एक लेकर आना है, ठीक है, एड्रेस प्रूफ के लिए। और इसके बाद आपको लेकर आना है अपना character certificate, last school college जो आपने अटेंड करा है। उम्मीद है आपकी ये सब कंडीशन समझ में आ गई होंगी, नहीं आई हैं अभी तो आप मुझसे यहाँ स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, कमेंट से पूछ सकते हैं। वीडियो को अंत तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।